हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू फन अन्बॉक्सिंग और आज हम आपके लिए लिए क्या है और एक मज़ेदार अन्बॉक्सिंग वीडियो तो आज हम अन्बॉक्स करने वाले है दे मैंन कंपनी के इंटेंस पर्फिम को तो जानेंगे इसके बारे में सब कुछ कैसी है इसकी फ और ये सी दा मैंन कंपनी से मुझे डिलिवर हुआ है तो चलिए फटा फट सी इसको अन्बॉक्स करते है तो ये है दा मैंन कंपनी का इंटेंस एडिबी पर्फिम इसके पैकेजिंग के अगर हम लोग बात करे तो हम लोग को ब्लैक बॉक्स दिखने को मिलता है तो उसमें golden letter से तो man company का logo emboss है और semi golden letter से हम लोगो और film का नाम भी emboss क्या हुआ देखने को मिलता है जो इसको एक premium look provide करता है box के right hand side के अगर बात करें हम लोग तो यहापे हम लोग के एक tag line देखने को मिलती है और साथ में ही इसके notes mention किये हुए है और box के back side के अगर बात करें तो यहापे हम लोग को marketed by और manufacturer by की information देखने को मिलती है और साथ में इसकी pricing mention है जो की है 1299 रोपीज बट इसकी actual price में आपको इस दोडियों में आगे बताऊंगा और यहापे इसकी shelf life mention की हुई है जो की three years की है और box के left hand side पे हम लोग को hashtag देखने को मिलता है तो काफी अच्छा box है और यह है the man company के intense EDP की bottle बात करें हम लोग तो black color की gradient shade की एक bottle हम लोग को देखने को मिलती है और इसके उपर ही man company का logo और perfume का नाम हम लोग को golden में प्रिंट किया हुआ देखने को मिलता है इससे यह bottle बहुती attractive और बहुती premium हम लोग को feel होती है backside के अगर हम लोग बात करें तो यहापे इसकी MRP और shelf life mention है और इसकी gap की quality पे हम लोग को बहुती अच्छी देखने को मिलती है बहुती tight cap दिया हुआ है overall bottle के अगर बात करें तो यहापे बहुती attractive और premium bottle हम लोग को देखने को मिलती है तो चलिए फटाफट से इसका initial impression लेते हैं किस तरीकी का यह fragrance होने वाला है एक्टमाइजर की quality भी बहुती अच्छी है अच्छा juice release करता है और leak नहीं करता और इसके fragrance की अगर बात करें हम लोग तो इसमें हम लोग को initial spray पे एक strong sweet coffee fragrance महसुस होती है और इसके notes की अगर बात करें हम लोग तो इसके top note में आपको oriental, middle note में patchouli और base note में vanilla का combination मिलता है और अगर इसकी fragrance एक आसान लबजों में समझनी होगी तो ये एक fresh, floral, sweet और coffee flavor fragrance है और इसके initial spray में आपको एक fruitiness का एशास होगा और flower की हलकी सी खुश्बू आपको महसुस होगी और इसके dry down में आपको ये एक काफी strong fragrance मेंसुस होगी और coffee का fragrance vanilla के साथ एक अच्छा plain बन जाता है जो इस fragrance को rich और premium fragrance बनाता है और इसके performance के अगर हम लोग बात करें तो इससे आपको पास से 6 गंटी की performance मिल जाएगी ये fragrance एक strong mature fragrance है इसको आप formal और casual दोनों भी occasion पे use कर सकते हैं और ये हर season में काम करेगी आप इसको हर season में use कर सकते हैं और इसके pricing के अगर हम लोग बात करें तो ये आपको Amazon और Flipkart जैसी online websites पे 600 से 900 के around मिल जाएगी और मैंने इसको एक बेतरीन डील में क्रेड से स्रिप 219 रुपीज का purchase किया है जो कि एक बहुत ही बेतरीन डील में हुझे ये मिला है मैं इसका best buy link भी वीडियो के description में add कर दूँगा आप वासे जाके इसको आसानी से purchase कर सकते हैं उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आया होगा एसे ही मज़िदार unboxing videos के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए और bell icon को प्रेस कीजिए ताकि कोई भी notification आपसे miss ना हो फिलाल इस वीडियो में इतना ही हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई